मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
सबको जय यीशु की। प्यारे भाइयों बहनों, ईश्वर का जीवंत वचन हम लोग प्रतिदिन सुनते हैं, पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं, मनन चिंतन करते हैं और इन वचनों के द्वारा हमें आध्यात्मिक बल मिलता है, शक्ति मिलती है, सामर्थ्य मिलता है। तो मैं फिर एक बार आप सबों का हार्दिक स्वागत करता हूँ Aaj ki Roti कार्यक्रम के माध्यम से ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए। और आज के दिन में प्रभु अपने वचनों के द्वारा हम सबों को निमंत्रण देता है उस प्रभु पर भरोसा रखते हुए जीने के लिए। उस प्रभु पर भरोसा रखें। इसलिए प्रभु हमें उदाहरण देता है कि हमें किस प्रकार से और किस हद तक प्रभु पर भरोसा रखना चाहिए। इसलिए प्रभु कहता है चिंता मत करो किसी बात की, क्या खाएँ, क्या पिएँ, क्या पहने, क्या होगा, इन सभी बातों को लेकर चिंता ना करें। बल्कि प्रभु क्या कहता है, तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य, उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो, बाकी सभी चीज़ें, सारी आवश्यकताएँ तुम्हारी तुम्हें यूँ ही मिल जाएँगी। ये आश्वासन प्रभु हमें देता है और साथ ही साथ उदाहरण देता है, आकाश के पक्षियों को देखो और खेत के फूलों को देखो, अगर उसको ईश्वर खिलाता पिलाता, देखता, सजाता, संवारता है तो हमें क्या सजाएगा नहीं, संवारेगा नहीं, देख रेख नहीं करेगा? ये सवाल हमारे सामने रखता है। इसलिए आइए सबसे पहले हम आज के दिन में प्रभु का जीवंत वचनों को सुनें। मत्ती के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या चौबीस से चौंतीस तक। कोई भी दो स्वामियों के स्वामियों का सेवा नहीं कर सकता। वह या तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम करेगा, या एक का आदर करेगा और दूसरे का तिरस्कार करेगा। तुम ईश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। मैं तुम लोगों से कहता हूँ, चिंता मत करो, ना अपने जीवन निर्वाह की कि क्या हम का क्या खाएँ, और ना अपने शरीर की क्या हम क्या पहने। क्या जीवन भोजन से बढ़कर नहीं, और क्या शरीर कपड़े से बढ़कर नहीं? आकाश के पक्षियों को देखो, वे ना तो बोते हैं, ना लुनते हैं और ना बकारों में जमा करते हैं, फिर भी तुम्हारा स्वर्गिक पिता उन्हें खिलाता है। क्या तुम उनसे बढ़कर नहीं हो?
चिंता करने से तुम में से कौन अपनी आयु घड़ी भर भी बढ़ा सकता है? और कपड़ों की चिंता क्यों करते हो? खेत के फूलों को देखो, वे कैसे बढ़ते हैं। वे ना तो श्रम करते हैं और ना काटते हैं। फिर भी मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि सुलेमान अपने पूरे टाट बाट में उनमें से एक की भी बराबरी नहीं कर सकता था। अरे अल्प विश्वासियों, खेत की घास आज भर है और कल चूल्हे में झोंक दी जाएगी। यदि उसे भी ईश्वर इस प्रकार से सजाता है तो वह तुम्हें क्यों नहीं पहनाएगा? इसलिए यह कहते हुए चिंता मत करो, हम क्या खाएँ, क्या पिएँ, क्या पहनें। इन सब चीज़ों की खोज में गैर यहूदी लोग लगे रहते हैं। तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सभी चीज़ों की ज़रूरत है। तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो और ये सब चीज़ें तुम्हें यूँ ही मिल जाएँगी। कल की चिंता मत करो, कल अपनी चिंता स्वयं कर लेगा। आज की मुसीबत आज के लिए बहुत है। प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, आज के सुसमाचार के द्वारा प्रभु हम सबों को फिर एक बार निमंत्रण देता है। हम उस प्रभु पर भरोसा रखें, विश्वास करें, दृढ़ विश्वास और दृढ़ भरोसा रखें। प्रभु हमें नहीं भूलता है, नहीं त्यागता है, नहीं ठुकराता है। यद्यपि मैं उस प्रभु को भूल के दूर चला जाऊँ, उस प्रभु से दूर जाऊँ या भूल जाऊँ, वो प्रभु ना ही मुझसे दूर जाता है, ना ही मुझे भूलता है, क्योंकि प्रभु ने मुझे अपने लहू की कीमत से खरीदा है। इसलिए मुझे ज़रूरत है कि मैं उस प्रभु पर भरोसा रखूँ। अगर उस प्रभु ने आज तक मेरे लिए इतना कुछ किया, जब मैं पाप की दास्ता में था, वो ईश्वर मनुष्य बनकर इस धरती पर आया और मेरे पापों की सजा अपने ऊपर लेते हुए मुझे पापों की दास्ता से छुड़ाया, अनंत जीवन का द्वार मेरे लिए खोला। वो ईश्वर हर दिन प्रतिदिन मेरे लिए इंतज़ाम करता, प्रबंध करता, मेरा ख्याल रखता, रक्षा करता, सुरक्षा देता, संरक्षण देता है। उस ईश्वर पर भरोसा रखने की ज़रूरत है। वो ईश्वर निरंतर अपना प्यार मेरे प्रति उड़ेलता है, प्रवाहित करता है बहते झरने के भांति। इसलिए प्रभु हमें बुलावा देता है। आज के दिन में उस पर भरोसा रखें। वो ईश्वर हम सबसे कितना प्यार करता है, कितना ख्याल रखता है, इस बात को जानने के लिए और अनुभव करने के लिए प्रभु का खुला निमंत्रण है आज के दिन में। इसलिए प्रभु आज के वचनों के द्वारा प्रभु हमें बताता है, किसी बात की चिंता ना करें, ना खाने को लेकर, पीने को लेकर, पहनने को लेकर, रहने को लेकर, नौकरी को लेकर, उस बात को लेकर, इस बात को लेकर चिंता ना करें। प्रभु ने कहा किसी भी बात को लेकर चिंता ना करें।
बल्कि हर ज़रूरतों में अनुनय तथा विनय के साथ प्रार्थना किया करें। उस प्रभु पर भरोसा रखें। वो प्रभु कभी नहीं त्यागेगा, कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं भूलेगा। उसने वादा कर रखा है यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या सैंतीस में, जो कोई भी व्यक्ति मेरे पास आता है मैं उसे नहीं ठुकराऊंगा, नहीं त्यागूंगा, नहीं भूलूंगा। और वो ईश्वर अपने वादे का पक्का है, वादा नहीं तोड़ता है। इसलिए प्रभु हमें बुलावा देता है आज के दिन में हम चिंता ना करें। और हम में से हर व्यक्ति को चिंता है, बहुत सारी बातों को लेकर हम चिंतित हैं, बहुत सारे बातों को लेकर हम परेशान होते हैं। इसलिए प्रभु कहता परेशान मत हो, चिंता मत करो। इसलिए प्रभु कहता चिंता करने से तुम में से कौन अपनी आयु घड़ी भर के लिए बढ़ा सकता है? नहीं कर सकता है। चिंता करने से आज तक हमने किया कुछ नहीं है। हो सकता है चिंता करते करते कुछ बीमारी अपनाई होगी, लेकिन कुछ हासिल नहीं किया। इसलिए प्रभु इसके विपरीत हमें क्या बताता है? प्रभु बताता है तुम अपनी चिंता मुझे दे दो, अपनी समस्या मुझे दे दो, अपनी बीमारी मेरे पास लेकर आओ, अपनी समस्या मेरे पास लेकर आओ, मेरे पास तुम्हारे लिए एक समाधान है, मेरे पास तुम्हारे सवाल का एक उत्तर है, मेरे पास तुम्हारे प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन है। इसलिए भरोसा रखो, मेरे पास आओ। प्रभु ये कहता है और हमें आश्वासन देता, आकाश के पक्षियों को देखो, वे ना तो लुनते हैं, ना बोते हैं, ना बकारों में जमा करते हैं, उनका कुछ भी बैंक बैलेंस नहीं है, उनकी नौकरी नौकरी नहीं है, उनकी कोई सिक्योरिटी नहीं है, लेकिन उन आकाश के पक्षियों को वो ईश्वर खिलाता है, पिलाता है, उन्हें भूखा मरने नहीं देता। हालांकि उनका अपना कोई ज़मीन जायदाद नहीं है, उसके बावजूद वो खाते हैं, पीते हैं, आज़ादी के साथ आसमान में उड़ते हैं, इधर उधर जाते हैं और उस ईश्वर की महिमा करते हैं। इसलिए प्रभु हमें बताता है आकाश के पक्षियों को देखो, एक मामूली चीज़ यदि उसको ईश्वर इस प्रकार से खिलाता पिलाता है, क्या तुमको खिलाएगा नहीं, पिलाएगा नहीं? दूसरा उदाहरण प्रभु ने हमारे सम्मुख क्या रखा, खेत के फूलों को देखो। खेत के फूल जो आज हैं या कल नहीं हैं, हो सकता कुछ फूल एक हफ्ते के लिए हैं। अगर उस एक दिन के एक हफ्ते के फूल के लिए इतना रंग भी रंगों से सजाता संवारता वो ईश्वर, क्या मुझे और आपको सजाएगा संवारेगा नहीं? आखिर हम लोग कौन हैं? हम लोग इस धरती पर सृष्टि के मुकुट हैं, सर्वोत्तम सृष्टि है। ईश्वर ने अपने अनुरूप अपने सदृश हम सबों को बनाया है, इसलिए वो ईश्वर क्या हमें भूल जाएगा? हमें नहीं भूलेगा। इसलिए प्रभु ने उदाहरण के द्वारा बताया है, आकाश के पक्षियों को उसने आज तक नहीं भूला, खेत के घास को नहीं भूला, खेत के फूलों को नहीं भूला, क्या हमें जो सृष्टि का मुकुट है भूल जाएंगे? नहीं। हमारा विश्वास प्रभु पर दृढ़ रखें, भरोसा मजबूत करें। प्रभु यही हमें बताता है। इसलिए प्रभु कहता है तुम्हें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है प्रभु को मालूम है। इसलिए हम चिंता करने के बजाय, परेशान होने के बजाय, दुखी होने के बजाय हम अपनी चिंता, अपनी समस्या, अपने प्रॉब्लम प्रभु के हाथों में समर्पित करें। सबसे पहले ईश्वर के राज्य, उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहें। ईश्वर के राज्य, उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहें और प्रभु हमें बताता बाकी सभी चीज़ें तुम्हें यूँ ही मिल जाएँगी, बाकी सभी चीज़ें तुम्हें यूँ ही मिल जाएँगी। प्रभु क्यों कहता है ऐसे? क्योंकि मांगने से पहले ही प्रभु हम सबों के लिए इंतज़ाम करता, प्रबंध करता, हमारा ख्याल रखता है। हमें मांगने की ज़रूरत नहीं, वो हमारा पिता है, वो हमारे इंतज़ाम करता है। लेकिन हमें उसकी संतान को, उसके बच्चों को उस पर भरोसा रखने की ज़रूरत है, विश्वास रखने की ज़रूरत है। वो आकाश की पक्षियों को उदाहरण प्रभु ने दिया। आकाश के पक्षी सवेरे उठती हैं, सबसे पहले अपनी आवाज़ जो उन्हें दी है उस आवाज़ को इस्तेमाल करते हुए ईश्वर के गुणगान करती, स्तुति करती है। और मनुष्य क्या करता है? मनुष्य कहीं बार सवेरे नहीं उठता, उठता भी है उस ईश्वर को याद नहीं रखता, उस ईश्वर से नहीं जुड़ता। इसलिए वो ईश्वर चाहता है कि हम सभी उस ईश्वर के साथ जुड़ें, उसकी धार्मिकता की खोज करें, उसके राज्य की कामना करें, उसके राज्य के मूल्यों के सिद्धांतों के अनुसार जीवन व्यतीत करें, ऐसा कार्य करें। वो प्रभु यही चाहता है। इसलिए इस प्रकार से हम प्रभु के साथ जुड़े रहेंगे, प्रभु के साथ जुड़े रहेंगे, प्रभु की आशीष, प्रभु की कृपा, प्रभु का अनुग्रह हम सबों पर हमेशा बना रहेगा। इसलिए प्रभु आज के दिन में हम सबों से कहता है कि हम सभी, हम सभी उस प्रभु के नज़दीक जाएं, भरोसा रखें, विश्वास रखें। ईश्वर का राज्य खाने पीने का नहीं है, बल्कि पवित्र आत्मा से प्रदत्त आनंद का विषय है। इसलिए हम उस ईश्वर के राज्य की कामना करें, उस राज्य की उस मूल्यों के सिद्धांतों के अनुसार जीवन व्यतीत करने का प्रयास करें, उस प्रेम में जिएं, न्याय में जिएं, शांति में जिएं, एक दूसरे को माफ़ करें, ये ऐसा जीवन व्यतीत करें, हमें आनंद मिलेगा, खुशियाँ मिलेंगी, प्यार मिलेगा, सम्मान मिलेगा, इज्जत मिलेगा। प्रभु के पीछे जो भागता है उसको कभी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। प्रभु के पीछे जो भागता है उसको कभी निराश होने की ज़रूरत नहीं। प्रभु उसके साथ खड़ा है, प्रभु उसको हमेशा खड़ा रखेगा, उसको कहीं भी जाके घुटने नहीं टेकने पड़ेंगे। इसलिए हम उस प्रभु के राज्य, ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहें, धार्मिकता के मार्ग में आगे बढ़ें, सच्चाई के, प्यार के, ईमानदारी के मार्ग पर आगे बढ़ें। और प्रभु हमें बताता था हमें सब कुछ मिलेगा, ऐसा करोगे तो सब कुछ मिलेगा। इसलिए जो प्रभु ने बताया उस कार्य को हम करें, बाकी सारे कार्य छोड़ दें प्रभु के हाथों में। हालांकि नेचुरल है कि कहीं बार, कहीं बार हमें चिंता होती है, कहीं बार हम लोग बॉदरेशन हो जाता है, कहीं बार हमें बहुत सारी तकलीफें होती हैं, कोई बात नहीं, प्रभु हमारे साथ है, किसी बात की कमी नहीं होगी। यदि प्रभु हमारे साथ है, किसी बात की कमी नहीं होगी। इस बात का एहसास, इस बात का विश्वास, इस बात का एक भरोसा रखें, प्रभु मेरे साथ है, इसलिए मुझे किसी बात की कमी नहीं होगी। ऐसा भरोसे के साथ हम आगे बढ़ें और निश्चित रूप से प्रभु हमें आनंद और खुशियों से, आशीर्वाद आशीषों से निरंतर भर देगा और वही प्रभु की अनुग्रह और आशीष हमारे पर रहेगी, हम अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए प्रभु ने कहा, दो स्वामियों की सेवा ना करो, ना ही कर सकता है कोई, एक से बैर करेगा, एक से प्यार करेगा। इसलिए हम एकमात्र स्वामी हैं, हमारा उद्धारक, हमारा मुक्तिदाता, हमारा रचयिता, उसी की सेवा करें, उसी की सेवा में लगे रहें और उस-, वही हमें हमारे देख रेख करेगा, ख्याल रखेगा, हमारे इंतजाम प्रबंध करेगा। इसलिए उस प्रभु के सामने निरंतर हम जाएं, हर दिन, हर सुबह, हर शाम को जाएं, धन्यवाद दें, स्तुति करें, आराधना करें, महिमा करें और उससे प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के जीवंत वचनों के लिए। जीवंत वचनों के द्वारा प्रभु आपने हम सबसे बातें की, हम आपको धन्यवाद देते हैं। आप पर भरोसा रखने के लिए, भरोसा रखते हुए जीने के लिए हमें सिखाइए। हमारा विश्वास बुलंद कीजिए, मजबूत कीजिए, ताकि प्रभु विश्वास के द्वारा हम आपके, आपसे बहुत सारे आशीषों को प्राप्त करते अपने जीवन में अनुभव करते हुए आपकी जय जयकार कर सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।